श्री सद्गुरु देवाय नमः। भाइयों बहनों, नाम जप की महिमा अपरंपार है। इस कलिकाल में भव पार करने के लिए इससे सरल कोई दूसरा उपाय नहीं है। न जाने कितने संत और जीव नाम जप के सहारे भव पार कर गए। जो जीव नाम जप करते हैं उनको देखने मात्र से जीव के अंदर नई ऊर्जा का संचार हो जाता है। उनको लगता है कि जब वह नाम जप करके राधा रानी को पा सकते हैं तो मैं क्यों नहीं। इसके साथ ही जिनके जीवन में राधा नाम से भौतिक कार्यों की पूर्ति हुई हो या जीवन में चमत्कार हुआ है, उनको देखकर भी यही ख्याल आता है कि राधा नाम के जप से मेरे भी जीवन में चमत्कार होगा। वह नाम जप शुरू कर देते हैं, किंतु कुछ समय के बाद उनका जोश ठंडा हो जाता है और माया के फेरे में पड़ जाते हैं और यह कहते फिरते हैं कि नाम जप से कुछ नहीं होता, यह एक भ्रम है। नाम के प्रति उनके नकारात्मक ख्याल हो जाते हैं। अपनी निष्ठा कम ना हो, इस बात का ख्याल साधना काल में जरूर रखना पड़ेगा, तभी कल्याण होगा। माया आपको रोकने का प्रयास करती है, किंतु हमको माया की नहीं सुननी। हमारे अंदर की नकारात्मकता हम पर हावी होने का प्रयास करती है, किंतु जीव को उसमें नहीं फंसना है। उसको तो केवल एकमात्र कार्य यह है कि वह भाव और विश्वास के साथ निरंतर नाम जप करता रहे। जीव को थोड़ा सब्र रखना पड़ेगा। अगर किसी को एक सप्ताह में कृपा हो गई तो यह जरूरी नहीं कि हम पर भी एक सप्ताह में कृपा हो जाए। बस हम निरंतर नाम जप करें, मंजिल तक तो जरूर पहुंच जाएंगे। यह बात एकदम सत्य है। आज जो कथा यह दास सुनाने जा रहा है वह आपके जीवन में नई उमंग भर देगा। यह कथा शिवानी जी ने भेजी है, जिसे सुनकर आपको पता चल जाएगा कि नाम जप आपके प्रारब्ध को नष्ट करके जीवन में उमंग कैसे भर देता है। इस वीडियो को पूरा जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक अवश्य देखिएगा। इसके साथ ही यदि आप राम नाम के प्रताप से जुड़ी सत्य कथा का आनंद लेना चाहते हैं तो हमारे दूसरे चैनल Gokul bhawanayodhya को जरूर देखें। शिवानी जी ने बताया, गुरुजी आप बहुत अच्छा कार्य कर रहे हैं, जिससे लोगों के जीवन में राधा रानी की कृपा हो रही है, जिससे उनके जीवन के संकट भी समाप्त हो रहे हैं। गुरुजी यह बात एकदम सत्य है कि जब हम नाम जप करते हैं तो परमात्मा की कृपा बरसने लगती है। मैंने इस बात का अनुभव किया है। गुरुजी मैं आपको कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ कि जो आपने मुझ पर कृपा करी और मेरे अंदर के अंधेरे को दूर कर दिया। आज राधा नाम ने मुझको जो दिया है उससे मेरे ही नहीं मेरे परिवार में भी काफी खुशी का माहौल है। मेरे नाम जप ने मुझ पर कृपा कर दी। मेरे जीवन की एक एक समस्या अपने आप दूर होती चली गई। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरे जीवन में इतना बदलाव आ जाएगा। गुरुजी यह सब आपके दिए राधा नाम के द्वारा ही संभव हो सका है।
गुरुजी, मेरे जीवन में राधा रानी की जो कृपा हुई है वह मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिससे अन्य लोग भी नाम जप करने लग जाएं और उनके जीवन में उनकी कृपा बरसने लग जाए। गुरुजी, मेरा नाम शिवानी है। मेरे परिवार में मेरे पति और दो बच्चे हैं। मेरे पति एक प्राइवेट नौकरी करते हैं, उसमें इतनी तनख्वाह नहीं मिलती जिससे अच्छी तरह से गुजारा हो सके। मेरे मन में हमेशा यही रहता था कि काश मेरी सरकारी नौकरी लग जाए, जिससे कि मैं भी अपने पति का हाथ बटा सकूं। जब दोनों लोग नौकरी करेंगे तो घर गृहस्थी की गाड़ी अच्छी तरह से चलेगी। किंतु लगातार प्रयास करने के बाद भी मेरी कहीं भी नौकरी नहीं लग पा रही थी। समझ में नहीं आ रहा था कि कैसे क्या होगा, जिसके चलते मेरा स्वभाव काफी चिड़चिड़ा हो गया था। मुझे बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता था, जिससे कई बार लोगों से झगड़ा भी हो जाता था। मेरे पति मुझको समझाते थे कि परेशान क्यों होती हो, जैसे भी हो मैं घर चला तो रहा हूं ना, भगवान चाहेंगे तुम्हारी नौकरी लग जाएगी। मैं कहती थी कि कितना समय गुजरता जा रहा है, कहीं भी नौकरी नहीं लग रही। हाल यह हो गया कि मैं डिप्रेशन की ओर जाने लगी, जिसके चलते मैं घर और बच्चों पर ध्यान ही नहीं दे पा रही थी। बच्चों की पढ़ाई भी प्रभावित हो रही थी। पति जब ऑफिस से आते तो वो बच्चों को जितना हो सके उतना ध्यान देते थे। मुझको तो बस जैसे सरकारी नौकरी का भूत सवार हो चुका था। मैं किसी की नहीं सुनती थी। गुरुजी, एक दिन मैं यूट्यूब देख रही थी तो मुझे वृंदावन वाले Premanandji maharaj का वीडियो देखा, तो वह Radha Naam ki Mahima का वर्णन कर रहे थे। मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी राधा नाम का जप करना शुरू कर दूं, तो शायद मेरी किस्मत खुल जाए। मैंने अपने आप से तीन माह तक नाम जप किया, किंतु कुछ नहीं हुआ। मैंने यूट्यूब पर ही सुना कि बिना गुरु से नामदान लिए नाम जल्दी फलदायी नहीं होता है। मैंने सोचा कि गुरु किसको बनाऊं, कुछ समझ में नहीं आ रहा था। Premanandji maharaj तक तो मैं पहुंच नहीं सकती, बड़ी निराशा सी लग रही थी। यूट्यूब में ही मुझे Radha Naam ki Mahima का वीडियो देखने को मिला। मैंने देखा तो मुझको बहुत अच्छा लगा। किसी ने अपना आत्म अनुभव भेजा था। मैंने Achyut prabhat चैनल के कई वीडियो देखे तो मुझको लगने लगा कि राधा नाम की में इतनी शक्ति है जिससे मन की मुराद पूरी हो सकती है, तो क्यों ना मैं भी गुरु जी से नामदान लेकर नाम जप करना शुरू करूं। यही सोचकर मैंने अगले दिन फोन मिलाया। गुरुजी, आपने फोन उठा लिया, जिसके बाद मैंने अपनी सारी बात बताई तो गुरुजी आपने मुझे अच्छे से समझाया। फिर मुझे राधा नाम का दान दिया और जप की विधि तथा सावधानी के बारे में समझाया। गुरुजी, आपके कथनानुसार मेरा नाम जप शुरू हो गया। मुझको बहुत आनंद आने लगा। वो पहले तो पहले जो करती थी उसमें नहीं आता था, फिर गुरु का महत्व मेरे उसे समझ में आ गया। जब भी कोई परेशानी होती थी गुरुजी मैं आपको फोन करती थी, आप लगातार मेरा मार्गदर्शन करते रहते थे। कुछ माह के बाद गुरुजी चमत्कार हो गया, मेरी सरकारी नौकरी लग गई। मेरे लिए किसी चमत्कार से कम नहीं था।
मैंने गुरुजी आपको बताया था कि तो आपने कहा था कि नाम जप बंद मत करना। गुरुजी इस आठ माह में मुझको बहुत फायदा हुआ कि मेरा डिप्रेशन समाप्त हो गया, मेरा गुस्सा पूरी तरह से नियंत्रित हो गया, मेरा हाल यह हो गया कि जो सोचती थी वह हो जाता था। गुरुजी मेरे पति को एक अच्छी कंपनी से ऑफर आया, वहां जाकर उन्होंने ज्वाइन भी कर लिया। मेरे बच्चों की पढ़ाई भी अच्छे से होने लगी। गुरुजी मुझे आठ माह में बहुत कुछ मिला है। यह सब नाम जप की महिमा का ही तो फल है। गुरुजी यह जरूर हुआ कि मुझे दिव्य दर्शन नहीं हो रहे थे। जब आपसे बात हुई तो आपने जैसा बताया मैंने किया। गुरुजी अब मुझको दिव्य दर्शन भी होने शुरू हो गए हैं। गुरुजी मुझे यह बात तो समझ में आ गई है, यदि आपका भाव और विश्वास है तो राधा रानी की कृपा होने में देरी नहीं होती। जो देरी होती है वो हमारी तरफ से ही होती है। गुरुजी आप एकदम सत्य कहते हैं कि प्रारब्ध के कारण थोड़ा देर हो सकती है, किंतु कृपा होगी, यह बात एकदम सत्य है। गुरुजी मेरा तो पूरा जीवन ही बदल गया है, कोई माने या ना माने पर मैं मानती हूँ, मेरे पति मानते हैं। अब तो गुरुजी उन्होंने भी आपसे नाम दान लेकर नाम जप करना शुरू कर दिया है। अब तो राधा रानी से मैं यही मानती हूँ कि कभी आपको भूलूं नहीं और आपका नाम जप निरंतर करती रहूं। गुरुजी आपको मैं बारंबार प्रणाम करती हूँ। बस आपका मार्गदर्शन निरंतर मिलता रहे और आपका आशीर्वाद बना रहे। राधे राधे। भाइयों बहनों, आपने देखा जब सारे दरवाजे बंद हो जाते हैं, हर तरफ केवल अंधेरा ही दिखता है, तो केवल प्रभु का पावन नाम ही ऐसा होता है जो हमारे अभाग्य को भाग्य में बदल देता है। तभी यह दास बार बार कहता है, निरंतर निरंतर राधा नाम भाव और विश्वास के साथ करने से जीवन बदलेगा। यह बात एकदम सत्य है, इसमें कोई संशय की जरूरत नहीं। आपको यदि यह कथा पसंद आई हो तो कमेंट में राधे राधे लिखना मत भूलिएगा। यदि आपके पास भी Radha Naam ki Mahima, बांके बिहारी जी की कृपा और vrindavan से जुड़ी कोई सत्य कथा हो तो उसको मेरे व्हाट्सएप या ईमेल पर भेज सकते हैं, जिस पर वीडियो बनाकर अपने चैनल में अवश्य दिखाऊंगा। राधे राधे।